अब मैं चलता हूं।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अगले जो राउंड आएंगे इसमें बीजेपी लगातार इंप्रूव करेगी और ये वोट डालने के पैटर्न से अगर वोटों की ये अगर काउंटिंग चल रही है तो उस लिहाज से बीजेपी की अब स्थिति बेहतर होती जाएगी।
हम्म समझाइए थोड़ा सम, समझाइए इसको थोड़ा सा और समझाइए।
अब देखिए, इसको ऐसे समझिए कि भाई बीजेपी ने दो काम किए, मनोहर लाल खट्टर को हटाया, नायब सैनी को लाए।
हम्म। हम्म।
देखिए समझिए, हरियाणा में ऐसा लगता है जैसे कि जाट ही प्रिवेल करते हैं और ओरिजिनली जाट हैं कितने, आठ परसेंट।
हम्म। हम्म।
कहने को आरक्षण के हिसाब से जाट पिछड़े हैं, लेकिन हरियाणा में अगर सबसे कोई प्रीमियम कास्ट है ताकत के हिसाब से, धन के हिसाब से, तो वो जाट है।
हम्म।
अब जितने जाट हैं उतने ही ब्राह्मण हैं और उससे थोड़े से कम, यानी आठ परसेंट जाट हैं तो पौने आठ परसेंट ब्राह्मण हैं और लगभग छह परसेंट यादव हैं।
हम्म।
यहां यादव वोट कमिटेड है बीजेपी के साथ, कहीं कहीं इधर उधर जा रहा है, लेकिन यहां समाजवादी पार्टी और आरजेडी की तरह कनेक्टेड नहीं है उनके यादव लीडर की तरह।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहां यादव लीडर बीजेपी में है।
हम्म हम्म
तो और इसके बाद ना, नायब सैनी को लाकर जिस तरीके से बीजेपी ने एक गेम बनाया कि हम दलित वोटों को इकट्ठा करेंगे, कुमारी शैलजा को भी उन्होंने कनेक्ट करने की कोशिश की।
हम्म।
ये बात अलग है कि कांग्रेस को बात पकड़ में आ गई तो शैलजा को भी अटकाए रहे और लास्ट मोमेंट पर अशोक तंवर को भी लेके आ गए, तो कहीं ना कहीं अदरवाइज स्थिति और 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 बेहतर हो जाती बीजेपी की।
हम्म। हम्म।
तो अब जो बीजेपी का साइलेंट वोटर था, जो एंटी इनकम्बेंसी में नाराज था,
मतलब दलित मतलब दलित दलित वोट कांग्रेस पे गया।
नहीं दलित वोट अभी तो बीजेपी को जाता हुआ दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
कुछ वोट क्योंकि नायब सैनी अल्टीमेटली पिछड़ी जाति से आते हैं और जो शैलजा की, कुमारी शैलजा की जो नाराजगी थी वो दिख रही थी, तो दलित वोट कहीं ना कहीं बीजेपी को मिला है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और यह स्थिति अगर अभी स्थिति मेरे अनुमान के हिसाब से और बेहतर होने जा रही है।
हम्म। चलिए, हम क्योंकि अभी दस बज के पांच मिनट हो चुके हैं, बहुत हद तक कुछ कुछ पिक्चर क्लियर हो रही है, लेकिन हूटर बज चुका है। अदिति, जो मनीष जी ने कहा, मैं जरा उसको काउंटर या उसमें आप कहां साथ हैं उसको आपसे समझने की कोशिश करूंगी। लेकिन बीजेपी को बहुमत मिलता हुआ अब नजर आ रहा है। बीजेपी की सैंतालीस सीटों पर इस वक्त की बढ़त है और कांग्रेस सैंतीस सीटों पर, सैंतालीस सैंतीस ये है अभी टैली हरियाणा को लेकर। अदिति, do you agree जो मनीष जी कह रहे हैं?
देखिए क्या होता है, जब भी जो बढ़त बनाती है उसके कई पॉइंट्स हमारे पास होते हैं।
हम्म।
जाहिर तौर पर मनीष जी तमाम बात करें, मनीष जी आप इस बात से इत्तेफाक रखेंगे। पहला, मैं हरियाणा से आती हूँ, मैं हरियाणा में कई जगह चुनाव प्रचार में गई हूँ। भारतीय जनता पार्टी के लिए एंटी इनकम्बेंसी थी, बहुत नेचुरल बात है। दस साल से सरकार थी, साढ़े नौ साल मनोहर लाल खट्टर को जैसे हटाया, जाहिर तौर पर समझ में आ गया था कि उनको लेकर नाराजगी है। पूर्णिमा, कुछ देर पहले मैंने आपको एक लाइन बोली थी कि पिछले पंद्रह दिनों में कुछ बदला है।
हम्म।
अगर ये टैली सच है तो वो पंद्रह दिनों का खेल है।
हाँ। हम्म, तो वही है ये। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने इस बार रिवर्स प्ले किया।
हम्म। हम्म।
पिछले पंद्रह दिनों में ये दिखाया कि क्या होगा आपका अगर जाट।
हम्म। BJP का ग्राफ ऊपर गया और जो कांग्रेस जहां चल रही थी उसको रख नहीं पाई।
वजह कैसे थी कोई, क्योंकि सब कुछ सेंट्रलाइज था, सब कुछ दिल्ली से तय हो रहा था, दिल्ली ही चुनाव प्रचार कर रहा था, लोकल कोई चेहरा नहीं था।
हम्म हम्म
नायाब सिंह सैनी की पकड़ उस तरीके से स्टेट पर अभी नहीं है।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि ना तो हमारा पंजाबी चेहरा था, उससे आप नाराज थे, हमने उसको पीछे कर दिया।
हम्म
अब अगर ऐसी स्थिति में केवल जाट ही सब कुछ हो जाएंगे एक बार फिर, तो आप सोच लीजिए आपके साथ क्या होगा।
हम्म
उस सेंटिमेंट में ठीक वैसे ही जैसे जम्मू में जाकर प्रधानमंत्री ये कहकर आए थे कि एक बार फिर अगर पाकिस्तानी एजेंडा लागू हुआ कांग्रेस एनसी के तो फिर मुझसे मत कहिएगा, इसलिए मैं चाहता हूं मैं तो एजेंडा लागू नहीं होने दूंगा।
हम्म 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 हम्म
यानी जम्मू को एकजुट, ये जो आंकड़े आए हैं, भारतीय जनता पार्टी 35 का आंकड़ा चाहती थी, जम्मू कश्मीर में जो इतने बेहतर आंकड़े आए हैं, जम्मू के जो हिंदू वोट बैंक के एकजुटता से आए, ठीक वैसे ही जो नॉन जाट एकजुट अगर हो गए, ये जो आंकड़े कह रहे हैं, हम थोड़ी देर बाद और खुल के, अगर नॉन जाट एकजुट हो गए तो वो केवल आखिरी के पंद्रह दिन जो घर घर में मैसेज गया है कि अगर जाट एक साथ हो गए तो फिर क्या होगा आप देख लीजिए।
हम्म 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 बिल्कुल हाँ। हम्म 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 हम्म
और उन्होंने कहीं ना कहीं सबमिसिव प्ले करते हुए एक वो किया है, तो जो पुल आउट किया है एक इनोसेंस सबमिसिव के हमारे साथ कोई नहीं है, तो जनता साथ आती है, जिसके साथ कोई नहीं होता उसका जनता चली जाती है।
हम्म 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 हम्म
और भूपेंद्र हुड्डा जाट एक हावी तरीके से थे, तो अगर ये आंकड़े सही होते हैं तो उसका एक और एक इकलौता कारण है कि पिछले पंद्रह दिनों में, हाँ ये बात ठीक है कि एससी वोट बैंक में सेंधमारी हुई, कुमारी शैलजा का नुकसान होगा, इस पे एनालिसिस भी होगा, तो लेकिन ये पंद्रह दिन में जो भारतीय जनता पार्टी ने मैसेज दिया है,
हम्म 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 नहीं, ये तो अब नुकसान होगा अगर ऐसी स्थिति रहती है, वरना तो उसका फायदा कांग्रेस ये मान के चल रही थी ना कि उठाएगी। दलित वोट बैंक इधर से भी आएगा, फिर जाट वोट बैंक उधर से आएगा, फिर हुडा के समर्थक अपना काम करेंगे, शैलजा के अपना काम करेंगे, ये तो उनके लिए प्लस प्लस था।
लेकिन किस भी देखिए अशोक तंवर केवल इसलिए आए हैं कि शैलजा कुमारी को डाउन करना था, काउंटर करना था।
हाँ, का डाउन किया जा सके। हाँ हाँ
तो ये तो तय है कि आला कमान नाराज हो चुके हैं शैलजा कुमारी से।
हम्म ठीक है।
तो कहीं ना कहीं जो कुछ भी आंकड़े आंकड़े कितने ही कम आए, भूपेंद्र हुड्डा सोनिया गांधी को ये कह देंगे कि अगर कुमारी शैलजा ने ऐसे बेबाक बयान नहीं दिए होते तो आज तस्वीर कुछ और होती।
हम्म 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 ठीक है।
और उन पंद्रह दिनों में जो नॉन जाट वोट बैंक एकजुट किया है बीजेपी ने घर घर जाकर, उसका फायदा भी टैली में फिलहाल दिख रहा है।
हम्म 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 और मेरी नजर फिर उधर के आदर्श पर भी जा रही है, निर्दलियों पर भी बार बार जा रही है, क्योंकि वो भी एक अच्छा नंबर है, सात नंबर।
आगे हम और इसका डिटेल विश्लेषण।
अगर आप नंबर गेम की बात करते हैं, अगर आप जादुई आंकड़े की बात करते हैं, तो उसमें वो सात बहुत प्लस में है। कुमारी शैलजा की प्रतिक्रिया इसी बीच में एक बार सुन लेते हैं।
It is too early, rounds होते हैं, हमको मालूम होता है कि कौन सी पॉकेट का कब काउंटिंग होनी है, तो ये सब चीज़ें चलती हैं। तो इसको आप इतना ज़्यादा मत समझिए कि सेंसेक्स की तरह up and down up and down. ये ये है काउंटिंग का एक दौर होता है, हर इलेक्शन में होता है, लेकिन आश्वस्त हैं हम, कांग्रेस सरकार बनाएगी।
दस बज रहा है मैम, कितनी देर और रुक जाए आपके हिसाब से?
आ, देखो अभी शायद तीसरा चौथा राउंड है, अभी तो दस एक और होंगे कम
ठीक है, हमारे
उम्मीद है कि
से कम, कम
साथ
कांग्रेस की सरकार बनेगी,
से कम। उम्मीद नहीं, विश्वास है।
विश्वास है। और मुख्यमंत्री कौन बन रहा है मैम?
मैं मेरे साथ कुमारी शैलजा हैं, कांग्रेस पार्टी की सीनियर नेता। मैम।
उम्मीद नहीं, विश्वास है, ये कुमारी शैलजा कह रही हैं। अब विश्वास सिर्फ कांग्रेस पार्टी के जीतने का है या फिर विश्वास अपनी पोजीशनिंग को लेकर है, ये कुमारी शैलजा ज्यादा अच्छे तरीके से बता सकते हैं। अदिति क्या कह रही है?
अभी आपकी टैली में नजर आ रहा है भूपेंद्र हुड्डा पीछे हैं, हालांकि जाहिर तौर पे ये एक ऐसी चीज है जिस पर फोकस जाना है, अभी तो बहुत राउंड्स हैं, लेकिन भूपेंद्र हुड्डा का चाहे किसी एक राउंड में भी पीछे होना अपने आप में एक बड़ी बात है।
हाँ पीछे हम्म हम्म हाँ पीछे होना बहुत बड़ी बात है। हाँ बिल्कुल। अच्छा राहुल यादव जी, हाँ हाँ
बिल्कुल ऐसे ही जैसे मोदी जी पीछे हो गए थे।
बिल्कुल।
ठीक है, राहुल यादव जी कांग्रेस के प्रवक्ता इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जेजेपी के प्रवक्ता जॉनी लटवाल साहब इस वक्त हमारे साथ हैं, वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर राकेश शुक्ला जी हैं, मनीष जी स्टूडियो में हैं ही, अदनान मलिक जी भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं जम्मू कश्मीर को लेकर चर्चा करने में।
बासठ साल की है, एलिजिबल है।
राकेश जी से अच्छा पर्सपेक्टिव मुझे जम्मू कश्मीर और हरियाणा दोनों को लेकर मिलेगा, लेकिन उससे पहले राहुल यादव जी आपके पास आते हुए जल्दी से एक प्रतिक्रिया, क्योंकि अभी तक तो आप जलेबिया वलेबिया सब साइज वाइज सब बहुत बड़ा हो गया था सर, अब उसको वापस से तो छोटा नहीं कर पाएंगे ना उसकी मिठास कम कर पाएंगे, क्योंकि वो तो उसका नेचर है।
मैसेज करो, डिबेट में हूँ।
लेकिन फिलहाल अभी जो नंबर्स दिख रहे हैं उसमें बीजेपी लीड कर रही है, बहुमत को क्रॉस कर चुकी है, कांग्रेस कैसे देख रही है सर?
सुनो, जो गेम में चेंज है ना, किसान पहलवान
देखिए, अभी शुरुआती शुरुआती रुझान है, अभी कोई नतीजे नहीं आए हैं, तो नतीजे लगभग 12 बजे के बाद स्थिति स्पष्ट होगी,
पोस्टल बैलेट के थ्रू
हम्म
क्योंकि हमें हमें पूरा भरोसा है कांग्रेस ने जो सात वायदे हरियाणा में
कांग्रेस आगे है, क्योंकि जापान भी हरियाणा के साथ,
हम्म
किए, उन वायदों को लेकर हम सकारात्मक
बाकी जो नॉर्मल
मनीष जी आपकी आवाज जा रही है ऑन है।
रूप से चुनाव में गए, तो जनता ने उन वायदों को एक्सेप्ट किया है,
हम्म
जनता ने उन उन वायदों को एक्सेप्ट किया है और भाजपा के 10 साल के कुशासन को हरियाणा की जनता ने बिल्कुल नकार दिया है।
हम्म
अभी देखिए शुरुआती रुझान है, जब ये नतीजों में तब्दील होंगे तो हम हम सिक्सटी से ऊपर सीटें हमारी आएंगी।
हम्म अच्छा ठीक है, चलिए शुरुआती रुझान मानकर चलते हैं कि अभी आप इस पर चर्चा करेंगे। शिवम छाबड़ा जी बीजेपी के प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अभी थोड़ी देर पहले शिवम छाबड़ा मैं कह रही थी कि डबल इंजन को डबल ट्रबल हो गया है, लेकिन टैली कुछ कुछ बदली है, हरियाणा में स्थिति बेहतर हुई है, लेकिन फिर भी जन्नत में जिसकी बात आप कर रहे थे, जिस डबल इंजन, जिस विकास की तस्वीर की आप बात कर रहे थे, आपको लगता है उतना ज्यादा वर्कआउट उस तरीके से जम्मू में ठीक है आपकी स्थिति मजबूत है जैसा कि पहले भी थी दस साल पहले, लेकिन कश्मीर में फिर निर्दलियों के सहारे या कोई प्लान बी या कोई टीम बी, किस तरीके से आगे बढ़ेंगे और हरियाणा को लेकर क्या टेक है बीजेपी का भी?
देखिए, पहली बात कि हरियाणा की जो चर्चा हम कर रहे थे, मैं आपको, मैं आपके नहीं, पहले भी जितने चैनल में बैठा सब पे एक ही बात कह रहा था।
हम्म
हरियाणा की जनता ने गुड गवर्नेंस की सरकार भी देखी है और बैड गवर्नेंस की सरकार भी देखी है। हरियाणा ने भ्रष्टाचार युक्त शासन भी देखा है और भ्रष्टाचार मुक्त शासन भी देखा है। तो कहीं ना कहीं वहाँ की जनता बहुत समझदार है और कहीं ना कहीं उनको ये बात पता है।
हम्म शिवम छाबड़ा जी जल्दी से एक अपडेट दे दूं, उसके बाद आपके पास लौटूंगी। हरियाणा चुनाव को लेकर खबर क्या है? हरियाणा चुनाव को लेकर खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन के आंकड़ों में बीजेपी को बहुमत मिल गया है और बीजेपी 46 सीटों पर इस वक्त आगे चल रही है। बीजेपी 46 सीटों पर इलेक्शन कमीशन के आंकड़ों में बीजेपी बहुमत को पार करते हुए 45 का आंकड़ा 46 पर इस वक्त खड़ी हुई है और ये बड़ा गेम पलटा है। हालांकि मनीष जी कह रहे थे गेम यही था, पलटा नहीं है, बस चौथे राउंड के बाद सामने आया है। लेकिन फिर भी टैली जिस तरीके से बदल रही है, तस्वीर बदलती हुई नजर आ रही है। बड़ा अपडेट, बीजेपी को बहुमत मिला है इलेक्शन कमीशन के रुझानों में और 46 सीटों पर इस वक्त चल रही है बीजेपी आगे। छाबड़ा साहब।
मुझे तो हंसी आ रही है।